आज देखिए, चूँकि नया साल अब शुरू हो रहा है तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं भी ये अपना शुरू करूँ आप लोगों को सिखाना। तो आज हम बिल्कुल बेसिक से बात करने वाले हैं संगीत के बारे में, बिल्कुल ही बेसिक से, मतलब जो बिल्कुल जानते ही नहीं है कि संगीत क्या चीज़ है, राग क्या होते हैं, स्वर क्या होते हैं, श्रुतियाँ क्या होती हैं, नाद क्या होता है, ताल क्या होता है। तो ये एकदम मैं बिल्कुल बेसिक से आज मैं कॉन्सेप्ट और प्लस आपको प्रैक्टिकल दोनों चीज़ आपको मैं बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है जो बिल्कुल ही बिगनर्स हैं, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने अपने हिसाब से कुछ नोट्स बना के रखे हैं जो आपको शायद कॉम्प्लिकेटेड लगे लेकिन समझने में आसान है। चलिए एक बार देख लेते हैं चीज़ क्या है। देखिए, बेसिक है ये, ठीक है। गाना, बजाना और नाचना, यानी कि गायन, वादन और नृत्य, ठीक है। इन तीनों का जो मेल बनता है, ठीक है, ये तीनों जब एक साथ होते हैं, गाना, बजाना और नाचना, तब संगीत बनता है वो, ठीक है। Singing, dance, sorry, playing plus dancing, ये तीनों चीज़ आप, मैं कहूँ कि राजा महाराजाओं के ज़माने में उनके दरबार में चला करता था। गायन भी, वादन भी और नर्तकी जो थे वो नृत्य भी करते थे। तो उनका जो मेल होता था इन तीनों का, उसी को संगीत कहा गया है ट्रेडिशनल मीनिंग में। लेकिन आजकल अगर मॉडर्न मीनिंग की बात करें हम तो गाना और बजाना दोनों को मिला के भी संगीत बनता ही है, ठीक है। चलिए, अब संगीत की उत्पत्ति हुई कैसे, इस पर आप बात कर लेते हैं। तो संगीत की उत्पत्ति हुई है नाद से। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, संगीत की उत्पत्ति हुई है नाद से। अच्छा, नाद क्या चीज़ है, अब आगे चलते हैं। तो देखिए, ध्वनि जो कानों को सुनाई दे, ध्वनि जो कानों को सुनाई दे वो है नाद, और ध्वनि जो कानों को मधुर लगे वो है स्वर। एक बार फिर से समझ लीजिए, ध्वनि जो कानों को सुनाई दे वो है नाद। जैसे मैंने कहा, ये कोई भी ध्वनि है, ठीक है, दुनिया में कोई भी ध्वनि है, ये ध्वनि, ये नाद है। लेकिन अब इसको अगर मैं स्वर में, एक स्वर लिया मैंने, ये देखिए सा, तो अब ये यहाँ पे स्वर बन गया, क्योंकि ये मधुर लग रहा है। और ये मधुर लग रहा है नहीं, ये अनोइंग लग रहा है, अनोइंग साउंड कर रहा है, जबकि ये क्या है, ये मेलोडियस है, ठीक है।
तो नाद और स्वर का आपको फर्क पता चल गया, ठीक है। अब आगे देखते हैं नाद, श्रुति और स्वर क्या चीज़ है। तो देखिए, नाद तो हमने समझ लिया, जो कानों को सुनाई दे वो नाद है। ऐसी ध्वनि, जो भी जो भी ध्वनि है जो कानों को सुनाई दे रही है वो सारी आवाज़ नाद है। और उस नाद से बनती है श्रुतियां और श्रुति से बनता है स्वर। नाद से क्या बनता है? श्रुति, और श्रुति से बनता है स्वर, ठीक है। अब ये स्वर जो होते हैं ये क्या होते हैं? सात। श्रुति होती है बाईस और नाद तो असंख्य है, क्योंकि कोई भी आवाज़ देखिए सबकी अलग अलग आवाज़ है। अगर मैंने यहाँ किया ये अलग आवाज़ है, इसकी अलग आवाज़ है, यहाँ करूँगा अलग आवाज़ है, ठीक है। तो नाद तो एकदम बाहर ही है, ठीक है। श्रुति बाईस होती है और स्वर सात होते हैं। तो पहले स्वर को समझ लेते हैं, स्वर सात कौन कौन से हैं। स्वर सात आपको पता ही है, सा रे गा मा पा ध नी, ये सात स्वर होते हैं। सा रे गा मा पा ध नी, और ये फिर वापस सा लग जाएगा। तो हमारे पास में टोटल जो है सात स्वर हैं, ठीक है। और श्रुतियां जो होती हैं वो एक स्वर, मतलब आपस में जो दो स्वर होते हैं ना, मान के चलिए मैंने लिया ग और मा, ग और मा, तो इन दोनों के बीच में श्रुति है, ये दोनों स्वर हो गए, और इन स्वरों के बीच में श्रुतियां हैं। तो यहां से यहां तक तो सात स्वर हैं। देखिए अब ध्यान से समझिएगा, ठीक है। यहां से यहां तक सात स्वर हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात, लेकिन श्रुतियां यहां से यहां तक बाईस हैं। इन सात स्वरों का जितना डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस में बाईस श्रुतियां हैं, ट्वेंटी टू, ठीक है। अब बाईस श्रुतियां कैसे कैसे हैं वो पोजीशन में आपको बाद में बताऊंगा, वो बेसिक में कवर नहीं होगा, ठीक है। अभी मान के चलिए मैं एक एग्जांपल दे देता हूं, आपको समझ में और अच्छे से आया कि श्रुति है क्या। जैसे ग और मा मैंने लिया, तो मान के चलिए ग मा इनके बीच में श्रुति है, लेकिन कितनी श्रुति हो सकती है? दो भी श्रुति हो, हो सकती है दो से तीन श्रुति हो। फिर मैंने मा से यहाँ पे जाऊंगा तो हो सकता है इन दोनों के बीच में एक ही श्रुति हो, ठीक है। या मैंने कहा कि इन दोनों के बीच में हो सकता है तीन श्रुति हो, तो वो क्या है उसका भी एक फॉर्मूला है, ठीक है, उसको मैं बाद में कवर करूंगा, फिलहाल हम बेसिक में देख रहे हैं, ठीक है। तो आइए वापस हमने क्या क्या समझ लिया, नाद समझ लिया, श्रुति समझ ली और स्वर समझ लिया, ठीक है। अब श्रुति यहाँ पे देखिए डेफिनेशन में लिखा हुआ है, बारीक स्वर जो होते हैं जिनके बीच कम फासला हो। कम फासला का मतलब क्या, अभी मान के चलिए कि यहाँ से यहाँ तक के बीच में मान के चलिए तीन श्रुति होगी, ग और मा के बीच में, ये दो स्वर के बीच में मान के चलिए तीन श्रुतियां हैं, तो उन तीन श्रुतियों का डिफरेंस कितना होगा आप अंदाजा लगाइए। ग म, इनके बीच में और तीन तरह के स्वर आ रहे हैं। मैंने बोला जब इनके बीच में तीन श्रुतियां और हैं, मतलब तीन तरह के और सुर आएंगे, तीन तरह के गले में और सुर आएंगे, लेकिन हम उन्हें पहचान नहीं कर पाएंगे, उनकी पहचान हम नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि उसके लिए चाहिए पूर्ण और ये मान के चलिए कि सिद्ध अभ्यास, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस, बहुत ज़्यादा, मतलब एकदम उसमें क्या बोले कि तप चाहिए संगीत का, तब आप उस श्रुतियों को पहचान सकते हैं। और हालांकि आजकल तो पता नहीं, मैं नहीं कह सकता हूँ पक्का, लेकिन आजकल शायद असंभव सा ही है ये हम लोगों के लिए, क्योंकि ये तो अपने आप में एक तप है, ठीक है। तो ग और मा, इनके बीच में तीन तरह की श्रुतियां हैं, तो तीनों का अलग-अलग होगा जो आवाज़ होगा, तो उन आवाज़ में क्या डिफरेंस होगा? बहुत ही बारीक डिफरेंस होगा, क्योंकि ग म म म, इनके बीच में हल्का हल्का सा जब हमें पता चल रहा है, और यही हमारी पक्की नहीं है, ठीक है, यही आप लोगों की या हमारी, मैं कहूँ, ठीक है, यही हमारे अच्छे से सिद्ध नहीं है, स्वरों को साधा नहीं है, इन्हीं को हमने साधा नहीं है अच्छे से, तो श्रुतियां तो बहुत कमाल की चीज़ है, ठीक है। चलिए, ये तो हो गया टोटल हमारा नाद और श्रुति और स्वर, हमने तीनों कवर कर लिया, एक तरीके से समझ लिया इनका कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। अब वापस कभी श्रुतियों के बारे में जब मैं डिटेल्ड वीडियो अगर कभी बने, ठीक है, धीरे धीरे तो आएंगे ही, हर एक टॉपिक को मैं कवर करने वाला हूँ, तो फिलहाल में ये आज बेसिक की क्लास। अब चलिए चलते हैं मूल स्वर क्या है, ठीक है। तो मूल स्वर अपने सा रे गा मा प ध नी, सा तो ये वापस शुरू हो गया तो इसको मत काउंट करिए, ये सात ही स्वर मूल स्वर है, सा रे गा मा प ध नी। अब अगर इनकी मैं फुल फॉर्म की बात करूं तो देखिए, सा का होता है षडज, रे का ऋषभ, ग का गंधार, म का मध्यम, प का पंचम, ध का धैवत और नी का निषाद। और इनके निकनेम ये है सा रे गा मा पा धा नी, ठीक है। ये तो हो गए मूल स्वर, क्योंकि इन्हीं मूल स्वर पे सारा कुछ बेस्ड है। जो भी हम रचनाएं करते हैं संगीत के, जो भी हम कॉम्पोजिशन करते हैं, चाहे म्यूजिक का करें चाहे किसी सॉन्ग का करें, ठीक है, वो इनके बीच में करते हैं, तो मूल स्वर तो यही हो गए। अब अगर रूल के हिसाब से देखा जाए तो शुद्ध स्वर कोमल स्वर होते हैं, तो शुद्ध स्वर भी यही हो गए, सा रे गा मा पा धा नी, ठीक है। सा रे गा मा पा धा नी है शुद्ध स्वर। अब शुद्ध स्वर तो यहाँ पे आपको दिखाना पड़ेगा, मूल स्वर तो आप बोल के ही बता सकते हैं कि सा रे गा मा पा धा नी सात स्वर होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर शुद्ध स्वर की बात करें तो वो तो मैं हारमोनियम में बता सकता हूँ, ठीक, कैसे? सा रे गा मा पा धा नी, ये सात स्वर हो गए, ये हमारे शुद्ध स्वर हैं, ठीक है। और सा फिर से वापस आ जाएगा।
चलिए अब इसके बाद आते हैं, देखिए शुद्ध स्वर कौन कौन से होते हैं। अब शुद्ध स्वर में क्या क्या प्रकार है इनको देख लेते हैं। देखिए शुद्ध स्वरों के प्रकार, मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ। यस, अब आप देख पा रहे होंगे शुद्ध स्वर लिखा हुआ है और ये प्रकार है। अब प्रकार में क्या है, चल स्वर और अचल स्वर, दो तरह के शुद्ध स्वर होते हैं, ठीक है। पहला है चल स्वर और दूसरा है अचल स्वर। अब चल स्वर, चल स्वर में कौन कौन से हैं? रे, ग, म, ध, नी, ये तो आपके चल स्वर हो गए, और अचल स्वर हो गए सा और पा। अब चल और अचल क्यों हो गए ये मैं आपको और समझा देता हूं, ठीक है। अभी मैंने क्या बोला कि रे, ग, म, ध, नी ये चल स्वर हो गए। तो चल का मतलब यहां से लीजिए जिनको चेंज किया जा सकता है, ठीक है, जिनको चेंज किया जा सकता है। चेंज करने का मतलब ये है, अगर मैं रे, ये हमारा रे है, ठीक है, जो हमारा सा रे गामा पा धा नी होता है, तो रे ये है, रे को हम चेंज कर सकते हैं कोमल रे में, मतलब कोमल रे में हम इसे चेंज कर पा रहे हैं, इसलिए ये चल है, ये अपनी जगह से चल रहा है, ये अपनी जगह से चल सकता है, इसलिए सेम इसी तरह से ग, ग अपनी जगह से चल सकता है, कोमल पे आ सकता है, मा, मा अपनी जगह से चल के तीव्र पे जा सकता है, आगे बढ़ सकता है, ठीक है। प कहीं नहीं चल सकता, इसलिए हमने प को अचल में रखा है। ये देखिए सा और प, तो ये प है, ये कहीं नहीं जाएगा, ना इसका कोमल होता है ना तीव्र होता है, तो ये अपनी जगह पे स्थिर है, इसलिए ये अचल है, ये चल नहीं सकता। समझ रहे हैं आप, ये चेंज नहीं हो सकता। इसी तरह धा की बात करते हैं तो धा कोमल हो सकता है, यानी कि अपनी जगह से चल रहा है, चल रहा है किधर, चल के पहले आ जा रहा है, भाई चल के ये पहले आ जा रहा है मतलब कोमल हो जा रहा है। इसी तरह नी भी चल के पहले आ जा रहा है, तो नी भी आपका क्या हो जाएगा, चल स्वर हो जाएगा, ठीक है, चल पा रहा है अपनी जगह से। और इसी तरह से सा वापस अचल हो गया, क्योंकि सा ना तो इसका कोमल होता है ना तीव्र होता है, तो सा अचल स्वर में आता है, ठीक है। तो सा और पा अचल की कैटेगरी में और रे गा मा धा नी चल की कैटेगरी में, यानी कि जो अपने स्थान से चल के जिधर भी उनका रूल होता है वहां चल सकते हैं वो चल स्वर कहलाते हैं, जो नहीं चल सकते वो अचल कहलाते हैं। सिंपल। आइए अब देख लेते हैं कोमल स्वर और तीव्र स्वर के बारे में, ठीक है। मैं थोड़ा सा आप फास्ट बोल रहा हूँ शायद, आप थोड़ा सा वीडियो स्लो कर लीजिएगा अगर आपको समझने में दिक्कत हो रही है तो, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, ठीक। कोमल स्वर देख लेते हैं। कोमल स्वर है स्वर जिनकी ध्वनि शुद्ध स्वरों से उतरी हुई या हल्की हो। कोमल स्वर वे स्वर जिनकी जो ध्वनि होती है, मतलब जिनका जो साउंड होता है वो शुद्ध स्वरों से हल्का हो, उसके शुद्ध स्वर से हल्का हो। कहने का मतलब मैंने कहा जी रे, सा का तो अचल हो, सा तो अचल होता है, रे चल होता है। चल का मतलब जो चेंज हो पाए, तो रे हम चेंज कर सकते हैं। कैसे चेंज कर सकते हैं? रे ये है। अब इसका कोमल क्या होता है? कोमल का मतलब ध्यान रखिए, कोमल मतलब उससे पहले आने वाला और तीव्र मतलब उसके बाद जाने वाला। तो मैंने क्या बोला कि कोमल स्वर कौन सा है? रे। रे क्यों है? क्योंकि इसकी जो ध्वनि है ये यहाँ पे आ रही है, इससे पहले आ रही है, मतलब रे रे, इससे हल्की है। ये जो है ना रे, जो आइडियल रे है, ठीक है, जो शुद्ध रे है वो ये है। लेकिन शुद्ध से जब हम कोमल पे जा रहे हैं तब इसका जो साउंड है इससे कम साउंड दे रहा है, ये हल्का साउंड दे रहा है ये वाला, ठीक है। रे रे रे, इधर से ऐसे जब आएंगे तो उतरते जाएंगे, इधर से जब ऐसे जाएंगे तो चढ़ते हुए जाएंगे सुर, ठीक है। तो जैसे ये ग है, ग ग ग, ये हल्का साउंड दे रहा है, ठीक है, तो ये कोमल हो गया और ये शुद्ध हो गया, ठीक है। तो कौन कौन से शुद्ध होते हैं, सॉरी कौन कौन से कोमल होते हैं? तो रे, ग और ये आपका ध और ये आपका नी, ठीक है। तो कोमल क्या हुआ? रे ग ध नी, ये चार आपके कोमल स्वर हो गए, ठीक है। कोमल वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया? ये ध है, ठीक है, एक बार और समझा देता हूं। ये ध है, ठीक है, तो ध से ये पहला, क्यों? क्योंकि कोमल साउंड दे रहा है, उससे हल्का साउंड दे रहा है। तो जब मैं हल्के की बात करूं तो उससे पहले आ जाइए, जब मैं तीव्र की बात करूं तो उसके बाद चले जाइए। जैसे माँ, ये तीव्र स्वर। अब तीव्र स्वर क्या है? जिनकी ध्वनि शुद्ध स्वर से चढ़ी हो, तो शुद्ध स्वर ये हो गया माँ। अब इससे चढ़ी हुई आवाज है इसकी, क्योंकि भैया आगे जा रहा है तो सिंपल सी बात है आवाज चढ़ी हुई होगी, मतलब तेज आवाज होगी। तो इससे जब तेज आवाज की है तो हम इसे कह देते हैं तीव्र स्वर। और इसी तरह कोमल की बात करूं तो ये कोमल ग, ये ग है, ठीक है, शुद्ध ग है। और इससे जब हल्की आवाज की मैं बात करूं तो मैं इधर आ जाऊंगा तो ये गा हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा? कोमल गा हो जाएगा। तो एक बार मैं वापस बता देता हूं कौन कौन से आपके, जैसे ये, ये देखिए आप, सा रे ग म प ध नी सा, ये तो आपका शुद्ध वाला पैटर्न हो गया, ठीक है। अब कोमल क्या है? रे, तो रे का कोमल ये हो जाएगा, इससे हल्की आवाज ये, तो इससे हल्की आवाज ये, ये कोमल हो गया गा का। ध ये है, तो इससे कोमल आवाज ये हो गई, तो ये धा का कोमल हो गया। नी, नी इससे जस्ट पहले वाला, क्योंकि इससे कोमल आवाज उसके नीचे वाले की होगी, तो ये हो गया कोमल नी, ठीक है। और माँ जो बचा रह गया वो माँ का तीव्र होता है, क्यों? क्योंकि माँ का आगे जाता है, इसलिए मामा, ये इससे तेज आवाज है, इसलिए ये तीव्र। चलिए, I hope ऑल क्लियर, ठीक है। अभी क्या है, आ, कोमल तीव्र स्वर हो गया, यस। अब चलते हैं Saptak क्या होता है ये और देख लेते हैं, ऑक्टेव जिसको हम लोग बोलते हैं। तो देखिए Saptak क्या है, ये सा से लेकर के और ये सा, मतलब सॉरी ये नी तक, सा से तो दूसरा लग जाएगा। तो ये सा से ये जो नी है, सात स्वरों का समूह जो यहाँ पे लिखा हुआ है, सात स्वरों का समूह कहा जाता है Saptak. तो सात स्वर कहाँ तक आ जाएंगे, यहाँ तक आ जाएंगे, नी तक। यहाँ पे कोमल वाले को नहीं गिनते हुए चलना है, यहाँ टोटल आपका कितना दूर तक आ रहा है ये देखना है। तो सा से लेकर के आखिरी नी यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। शुद्ध सा, जो शुद्ध वाला सा है, ठीक है, वहां से लेकर के और आपका शुद्ध नी तक, यहां तक, ये तो ये पूरा एक ऑक्टेव बन जाएगा। तो जो सबसे नीचे वाला है जिसमें भारी आवाज निकलती है, एकदम भारी आवाज निकलती है, ये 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 आपका मंद्र Saptak हो गया, जिसे हम लोग लोअर ऑक्टेव कहते हैं, ठीक है। और ये ये आपका मिडिल ऑक्टेव हो गया, जिसे हम लोग मध्य Saptak कहते हैं। और आगे जाएंगे फिर यहां से और फिर नी तक, ये आपका हायर ऑक्टेव हो गया, तार Saptak जिसे कहा जाता है, ठीक है। I hope यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब चलते हैं दूसरा, यस, अब ये और लास्ट में ये और रह गया है, एक Saptak में कितने स्वर होते हैं। तो अभी जैसे मैंने बताया वही, एक Saptak में कितने स्वर, ये देखिए यहाँ पे, ये तो वापस वही वाला हो गया, ठीक है। ये एक Saptak में, एक Saptak में कितने स्वर होते हैं, इस पे बात, ठीक है। तो सात स्वर शुद्ध होते हैं, चार कोमल होते हैं और एक तीव्र होता है, ठीक है। वही वाली बात मैं बता रहा था जो मैं वहां पे बता रहा था ना कि इसमें देखिए, ये देखिए <clears throat> ये देखिए, मूल स्वर होते हैं आपके सात और शुद्ध स्वर भी सात है, यही सात की बात चल रही है। अभी मैं अभी बता देता हूं कि कौन से स्वर जो है वो सात शुद्ध हैं, ठीक है। ये देखिए, सबसे पहले तो तीव्र पे चलते हैं, ठीक है। मैं इधर से शुरुआत करता हूं, मतलब पहले से। तीव्र क्या है अपना, माँ, ये वाला अभी मैंने बताया था, ठीक। एक हो गया, अब गिनते चलिएगा, बारह होंगे पूरे, ये हो गया। इसके बाद में है चार कोमल। चार कोमल कौन से, ये एक, दो, तीन और ये चार। ये देख लीजिए, चारों को मैंने दबा रखा है, ये ये एक, दो, रे, ग और धा और नी, कोमल धा कोमल नी, ठीक है। ये हो गए चार, तो चार और तीन मिला के हो गए पांच, और बाकी जितने सारे जो सुर हैं वो कितने हो गए, सात निकलेंगे आपके। तो सात चार ग्यारह और एक बारह, जो हमारा ऑक्टेव बन जाता है। ओके, ठीक है, क्लियर है।
आइए अब देखते हैं Saptak की ध्वनि का स्थान क्या है। यानी कि जो ये ऑक्टेव है, मैं कहूँ ये जो ऑक्टेव है, ठीक है, ये ऑक्टेव में से जब हम आवाज़ निकालते हैं तो एक पर्टिकुलर ऑक्टेव में जब हम रियाज करते हैं तो जो जो उसका साउंड होता है वो हमारे बॉडी के किस पार्ट में से आता है, किस पार्ट में से उत्पन्न होता है, किस पार्ट में से आवाज़ निकलता है, ये आपको फील होगा जब आप करके देखेंगे। मैं आपको अभी बता देता हूँ और आप अभी अभी मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखाई दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Saptak की ध्वनि का स्थान कौन सा कौन सा होता है, ठीक है। तो अगर हम सबसे पहले मंद्र Saptak की बात करूं, यानी कि लोअर ऑक्टेव की, लोअर ऑक्टेव की अगर मैं बात करूं, ये देखिए सा मिल ही नहीं रहा फिलहाल तो अभी मेरा गा गा, ये जब मैं मिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, यानी कि जब मैं इसमें गाने की कोशिश कर रहा हूँ, जब मैं इसमें गाने की कोशिश कर रहा हूँ तो देखिए अभी मेरे छाती में से आवाज़ आ रही है, ठीक है। यानी कि जब आप मंद्र Saptak में रियाज करते हैं तो मंद्र Saptak के जो सुर होते हैं, जो लोअर ऑक्टेव वाला होता है, ठीक है, क्यों होता है देखिए, क्योंकि मध्य से धीमा होता है, यानी कि इससे वाले से धीमा है। देखिए सबसे पहले जो सबसे निचला वाला होगा उसकी कम मतलब भारी आवाज़ होगी, उससे पतली यहाँ पे आवाज़ होगी और उससे पतली फिर आगे वाले में आवाज़ होगी, ठीक है। तो ये मंद्र Saptak हो गया। इधर मैं जो चल रहा हूँ, अगर मैं इसको थोड़ा सा ये करूँ, ये देखिए आप देख पाएंगे वापस, ये देखिए ये जो सा यहाँ से हारमोनियम से शुरू हो रहा है यहाँ से, ठीक है। तो ये जो ऑक्टेव है, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, मंद्र ऑक्टेव। जब मैं ऐसे प से रियाज कर रहा हूँ, प का रियाज कर रहा हूँ, ठीक है, तो देखिए छाती में मेरे सप्रेशन पड़ेगा, थोड़ा सा छाती में जोर पड़ रहा है, ठीक है। तो छाती में जोर पड़ने का मतलब क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए कि जो मंद्र Saptak का स्थान वो क्या है, छाती है। यही चीज लिखी हुई है कि मंद्र Saptak की ध्वनि कहाँ से निकलती है, छाती से। इसके बाद में मध्य Saptak आ जाते हैं, तो ये सारे गा मा प ध नी, ये आपका कंठ यानी कि गले से निकलता है। मध्य Saptak जो क्या है, गले से निकलता है। अब इसी के बाद इसका और ऊंचा जल चलते हैं, जो तार Saptak है, सर ये ऊंचा वाला जो Saptak है, सबसे ऊंचा वाला, ठीक है, ये होता है तार Saptak. और इसका जो स्थान होता है वो होता है तालु। तालु किस लिए, क्योंकि ये मध्य से चढ़ा हुआ है, ठीक है। वापस बता देता हूं, देखिए जो मंद्र Saptak था उसका मैंने क्या बोला, छाती। छाती क्यों, क्योंकि मध्य से धीमा है। जब आप भारी आवाज में बात करते हैं तो आपकी छाती पर जोर पड़ता है, तो इसलिए छाती इसका स्थान माना गया है, छाती से निकलता है ये साउंड, ठीक है। मध्य Saptak यानी कि ये वाले ऑक्टेव के जितने भी आपके कीज होंगे उनका जो साउंड होगा वो आपके गले से निकलेगा, ठीक है। आप ट्राई करके देख लीजिएगा, आपको पता चलेगा, फील होगा थोड़ा थोड़ा, ठीक है।
और इसी तरह तार की बात करूं तो ये और पूरा फिर मैं यहाँ तक नी तक जाऊंगा, तार Saptak वाला यानी कि हायर ऑक्टेव, इसका जो स्थान होता है वो होता है तालू, जिसे हम लोग इंग्लिश में पैलेट भी कहते हैं, ठीक है। तालू को कहा गया है मुंह की छत। मुंह की छत मतलब मैं कहूं कि जब आप सा जब आप ऐसे गाएंगे तो देखिए यहाँ पे ऊपर जोर पड़ रहा है, ना कि गले पे, गले से ऊपर जोर पड़ रहा है। तो जोर जहां पे पड़े, आपके जो भी कीज पे जब आप रियाज करो, उसको गाते हुए, उसको वोकल करते हुए जहां पे जोर पड़े, तो यही समझ लीजिए कि वो आवाज वहां से निकल रही है, ठीक है, ठीक है। अब जो मैंने बोला कि जो मंद्र Saptak वाला था वो छाती से निकल रही थी क्योंकि छाती पे जोर पड़ रहा था, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे अगर देखें मध्य वाले में, तो यहाँ पे कंठ पे जोर पड़ रहा है, गले पे जोर पड़ रहा है, ठीक है। सा रे गा मा प ध नी सा, जैसे मैं सा में पहुंचा तो सा में पहुंचते ही मेरी आवाज अब तालू से निकल रही है, ठीक है। तालू मतलब ये जो जीभ का अंदर वाला हिस्सा होता है, थोड़ा सा आगे चलेंगे ना जीभ के अंदर ये, तो वो जीभ वाला हिस्सा होता है, जीभ के अंदर थोड़ा सा तालू। अब तालू भी दो तरह का होता है, एक हार्ड ऊपर वाला हार्ड होता है और नीचे आप देखेंगे तो ये नीचे वाला सॉफ्ट होता है, ठीक है। तो ये आवाज़ यहाँ से निकलती है। अब ऐसा क्यों होता है ये देखिए, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ध्यान देने वाली आप बात मैं आपको बताऊं, जो मंद्र Saptak है, ठीक है, वो सबसे धीमी आवाज़ होती है क्योंकि मध्य से भी धीमी होती है। तो मंद्र Saptak वाली छाती पे, छाती से निकल रही है, फिर छाती से थोड़ा सा ऊपर जाएंगे गला आएगा हमारा, छाती से आप जब आप ऊपर जाएंगे तो गला आएगा, तो गले से क्या निकलेगा, मध्य। और फिर अगर फिर गले से ऊपर जाएंगे तो सीधा मुंह आएगा आपका, ठीक है। मुंह जब आएगा तो फिर मुंह से क्या निकलेगा, तार Saptak. तो ये देखिए आप सीक्वेंस भी देखिए, पहले छाती, मंद्र, फिर गला, क्या मध्य, और फिर आता है आपका मुंह, तालू वाला स्थान, वो है आपका तार Saptak का। तो I hope यहाँ तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, और वीडियो भी काफ़ी लंबी हो चुकी है, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन इन सभी चीज़ों को समझाना ज़रूरी था। और ये देखिए आपको कॉन्सेप्ट सारा कुछ बता दिया मैंने, समझा दिया। अब इसके बाद में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको थाट के बारे में सीधा बताऊंगा और फिर वहाँ से अपना पूरा पूरा प्रैक्टिकल होगा। थाट का वीडियो थाट और राग, इन दोनों का वीडियो बताने के बाद में, और उसके बाद फिर मैं एकदम शुरू से मैं आपको प्रैक्टिकल शुरू करवा दूंगा कि कैसे एक बिगनर्स जो है, एक बिगनर को रियाज शुरू करना चाहिए, ठीक है। चलिए इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं विश्राम देता हूँ। Thank you so much.